वेड़ा में में आपको बहुत-बहुत सागत है तो करेंट अफियस की सीरीज में आज मैं लाया हूँ 18 और 19 ऑगस्ट 2018 में जो जो करेंट अफियस जो जो न्यू जो हुए आज हम उसको डिसक्स करेंगे तो सबसे पहले बात करते हैं न्यू लॉंच यानि न्यू क्या-क्या लॉंच हुआ है वह हम बात करेंगे तो एम्डेस्टी इंटरनेसल इंडिया ने एक लॉंच किया है कैम्पेन अवर सेफ्टी अवर राइड यानि हमारी सुरच्छा हमारा अधिगार यह कैम्पेन यह कैम्पेन निकाला जाएगा निकाला जाएगा तो आप यह कुछन याद कर सकते हैं कि इंटरनेसल डे कब होगा 11 ओक्टूवर को तब यह कैम्पेन लगाए जाएगा इसके बाद हम बात कालते हैं 19 2018 में पैंसन फंड रेगुलेट्री डबलबमेंट अतौर्टी ने एक स्टेंडिंग कमेट्री लॉंच किये है जो सजेस्ट करेगी स्टीप टू डील भी साइवर सिक्यूर्टी एक्चुली कभी-कभी प्राबलम क्या होती है कुछ हमारे पाफ फेक मैसेजिस आ जाते है कुछ हमारा पासवर्ड है बैंक का डिटेल्स वखेरा कॉल आ जाती है तो उससे सारे जीरों से निपटने के लिए एक कमेटी बनाई गई है किसने बनाई है वो पैंसन फंड रेग जैब लेटि डव्लब्लमेट थॉटी इससे लाँच किया है एक कमेटी किसके लिए सज्जेस करने के लिए और ज्याट्टिक क्या है टू प्रो टरॉटर्टरी इंटेस्ट ऑफ सश्काइवर्स यारि जो इसके सश्काइवर्स हैं पंसन के लिए जो पा रहे हैं उनके किया गया है क्या है सर्वे फाइनेंशल इनक्यूलिजन सर्वे एकोर्डिंग टू दीस सर्वे 88% आफ रूरल हाउसोल्ड है बैंक एकाउं यानी 88% लोग जो रूरल में है उनके पास बैंक एकाउंट है और उन 88% के 24% आउनली यूजिस एटीम सर्वे एक लिस वन्स इंदि थिरीमन यानी उन 88% के 24% लोग ही तीन महिनों में कम से कम एक बार एक बार एक एटीम सर्वे यूज करते हैं यह सर्वे किस ने लौज किया है नावाड ने किसके लिए फाइनेंशल इंक्यूजन के लिए अब बात करते हैं पंजाब निस्टर ने एनउच किया है कि पंजाब पहला एस्टेट हो चुका है जिसने और मोवाइल एप लौँच किया किसके लिए आई हर्याली में नाम ये एक मोवाइल एप लौँच किया है आप यह और अभी तक ये तेरा लाग सैप्लिंग यानि तेरा लाग पौधे लोगों तक सप्लाई कर चुका है तो इस तरह एक कुछन आ सकता है कि ये पहला एस्टेट बताईए जिसने सप्लाई फिरी सैप्लिंग के लिए एक एप लाँच किया है उसे अपका नाम क्या है आई हर्याली और इस्टेट कौन है पंजाब इसके बाद बात कलते हैं इंडिया है सक्सेश्फुली टेस्ट फाइड इंडिजियस्निली डिजाइड एंड डबलब्ड लॉग रेज पेसाइजन गाइडेट एंटी एर फिल्ड बॉम यानि इंडिया ने एंटी एर फिल्ड बॉम का टेस्ट किया हुआ है जो कि एर इंडिया फोर्स के एंडियान एर फोर्स के एर काप दौर्ड डॉब किया गया था सबसे पहले तो the smart anti-airford weapon system was successfully tested सबसे पहले tested कहां पर हुआ था ये चंदन firing range in दारिस्थान तो ये आप याद रखेंगे कि ये test कहां पर हुआ था चंदन firing range in दारिस्थान अब इसके खासवत क्या है ये 120 किलो का होगा smart weapon जो destroy करने में होगा ground target using precision up to 100 km याने 100 km की range तर ये navigation से precisely destroy कर सकता है target को इसके बाद बात करते हैं new appointment तो किर्केटर पाकिस्तान की जो किर्केटर है जो की politician में convert हो चुके है इमरान खान जी उन्होंने पाकिस्तान की नए प्रिदानमंती की रूप में सपत लिए और वह है पाकिस्तान के 22 वे प्रिदानमंती की रूप में उन्होंने सपत लिए तो सबसे पहले तो इस ताइप से question आ सकता है कि पाकिस्तान की कौन से किर्केट कला रही है जो प्राइम मिनिस्टर बने है तो वह है इमरान खाल और वो किस नंबर की प्रिदानमंती है तो यह 22 वे नंबर की प्रिदानमंती है अब बात कलते हैं बोर्ड ओफ इंडिया बोल हाउसिंग फाइनेस ने अब पॉइंट किया है सुभास सेरो रतन मुंदरा जी को आप इनका पिक्चर देख सकते हैं यह कुछ न आ सकता है कि इंडिया बोल हाउसिंग फाइनेस के अब इंडिपेंडेंट डिरेक्टर कोन है सुभास सेरो रतन मुंदरा जी कि इस अब फॉर्मर डेप्यूटी गवर्नर ओफ रिजर्बेंक इंडिया तिल जुलाई 27 यानि एक कुछ न इस ताइब से आ सकता है कि ऐसे कौन से बेखती है जो रिजर्बेंक ओफ इंडिया की फॉर्मर डिप्यूटी गवर्नर रहे है और अब उन्हें इंडिपेंडें तो डेस 19 अगस को वर्ल्ड यूमनितरियन दे मनाये जाता है यह टिर्ब्यूट किये जाता है तो वर्कर्स हूर इस दियर लाइफ इन यूमनितरियन सर्वेस एंड तो गेदर सपोर्ट फॉर्ट प्यूपल अफेक्टेट बाई क्राइस एराउंड दी बर्ड यानि वर्ल् जो लोग अफेक्ट होते हैं उनके लिए यह सपोर्ट गैदर करते हैं उन्हें सर्वेस पुवाइड करते हैं उनके लिए यह दिन बनाये जाता है तो इस तरह से कुछन आ सकता है कि 90 अगस को कौन सा दिन होता है वर्ल्ड यूमनितरियन दे अब 19 अगस को वर्ल्ड फोटोग्राफी डे की रूपे भी मनाये जाता है तो यह कुछन आ सकता है वर्ल्ड फोटोग्राफी डे कब होता है 19 अगस को और it is salivated in order to inspire फो टोंपर फोंटोगाफ़स तू शेयल देर और टू। पय। अपकर नगर्थ करने की लिए। है उनको काम सेयल करने की लिए। पॉटोगाफ़ी की जो आर्ट है उसको given के लिए अब बात करते हैं प्राइजिस की तो यूनाइटेड इस्टेट गवर्नमेंट ने अवार्ड किया है लीगन ओफ मेरिट यानि डिक्री ओफ कमांडर की जो वादी दी है वो किसको दी है जनरल दलवीर सिंग सुहाग जो की रिटार्ड हो चुके है वो क्या थे आर्मी स्टाफ के चीफ थे इंडियन आर्मी स्टाफ के चीफ रह चुके थे उन्हें उनाइटेड स्टेट्स गवर्नमेंट ने लीगन ओफ मेरिट की उपाधी दी हुए तो यह कुश्चन आ सकता है कि किस भालतिये को लीगन ओफ मेरिट की उपाधी मिली है वो है जनरल दर्वीर सिंग इंडिया ने डिफीट किया है बांगलादेश को इन दा फाइनल आप दी साउथ एशियर फुटबॉल फैडिशन यानि एस एफफ और यह अंडर फिप्टीन वोमेंच चैंपियंशिप में है जो कि कहा पर हुआ था था तेंपू भुटान में तो सबसे पहले तो यह कुछन आता है कि अंडर फिप्टीन वोमेंच चैंपियंशिप कहा हुई थी थिंपू भुटान में उसमें इंडिया ने बांगलादेश को डिफीट किया फाइनल में यानि इंडिया ने इसे जीता हुआ है आप दा साउथ एसे फुटबॉल फैडि अब बात करते हैं इस एर अठारा ओगस्ट को एसिन गेम्स का स्थार्ट हुआ है इसकी शुरुवात हुई है जो दो सेप्टम्बर तक चलेंगे और यह कहां पर हुए है इंडिया नेशन जो सिटीज है जकालता एंड पालिम बैंक अब इंडिया की तरफ से इन एसिन गेम में पास सो पहत्तर इंडियन एथलीट पार्टिसिपेट करेंगे जिन में से 36 यानि 36 डिफ्रेंट स्पोर्ट्स करता करीमें यह इंडियन होंगे इसीन गेम का इनल्जी ओफ एसें यह कुछशन सरूर आ सकता है कि एसें गेम का मोटर क्या एनल्जी ओफ एसेंड और कब से व स्टार्ट हुए एटीन ऑगस्स से 2 सेप्टरबर तक और कितने इंडिये पार्टिसिपेट किया आद ना में पास्सो पहत्तर और यह कहां पर अब बात करते हैं Asian Games में तो जो पहला gold आया है वो भारत की तरब से आया है wrestler बजरम पूनिया की दौरा बजरम पूनिया जी जो कुस्ती में है इन्होंने पहला gold medal जीता हुआ है 18th Asian Games का भारत की तरब से और इन्होंने किसको defeat किया है Japanese के जो है जापान के है धियाची टकाटानी को 11-8 से इन में 65 किलोग्रम यानि 65 किलोग्रम फ्री स्टाइल जो इवेंट होता है मेंस का उसमें इन्होंने gold medal प्राथ किया है अब बात करते हैं teen cyclist यानि छोटे cyclist इसो L1 जी ने एक history create किया है by claiming India's first ever medal यानि पहला बार इसको में medal मिला है किसमें junior track cycling world championship में आज तक इंडिया को इसमें कभी भी कोई medal नहीं मिला है तो यह पहली बार इंडिया को medal मिला है वो भी silver medal at the USI junior tracking cycling world champions है जो कहां पर हुई थी एगले Switzerland तो सबसे पहले तो कुछन आ सकता है कि यह junior track cycling कहां पर हुई थी Switzerland में एगले Switzerland में और इसमें इंडिया ने कौन से मेडल silver medal पहली बार जीता है किसने जीता है यह सो एलवन ने जो 17 साल के छोटे से लड़के हैं जो कहां से बिलॉग करते हैं अंडवान एंड निगोवार से अब बात करते हैं New Delhi has been granted hosting rights of combined ISSF यानी international शूटिंग स्पोर्ट फेडिशन जो वर्ल्ड कप है टोकियो एक्चुली क्या है 2020 में टोकियो ओलंपिक होने से पहले वर्ल्ड कप होंगे जो की कहां होंगे निउ डेली में यह वर्ल्ड कप किसके होंगे दिक कंबाइड आई एससेफ यानी इंटरेशन सूटिंग स्पोर्ट फेडिशन तो निउ डेली को इसका granted मिल चुका है यह वर्ल्ड कप कराने का इन्हें rights मिल गया है 2020 टोकियो ओलंपिक के पहले अब बात करते हैं डेस की तो फॉर्मर यानि पहले जो रह चुके हैं युनाइटेड नेशन सेकेर्ट्री जनरल कोफी अनन जी जो की 80 साल के थे वो पास्ट अवे हुए है उन्होंने एजन सर्फ किया है यू एन फ्रॉम 1997 टू 2006 तक वाज अलसो अवार्ड़ेड दी नोवर पीस प्राइज इन्हें तो अभी ये कुश्चन आ सकता है कि ऐसे कौन से ब्यक्ति हैं जिन्हें नोवर पीस प्राइज मिला हुआ है और जो यूनाइटेड नेशन सेकेर्ट्री जनरल रह चुके हैं जो की अभी अभी लेटेस में पास जब वे हुए है वो है कोफी अनन ज सबसे पहले बात करें मौरिसस की कैप्टल क्या है पॉर्ट लुइस इसमें ग्यारब भी हिंदी सम्मिलन हुआ है जो कि 18 से 20 अगस तक चलेगा इसमें डेलिगेट होंगे 20 देशों के इसमें डेलिगेट होंगे इसमें इंडिया भी पार्टिसिपेट करेगा तू इसमें ड यानि हिंदी का जो वर्ड है जो विष्व है और भारत का जो कल्चर है वो आठ सब टॉपिक से डिवाइट करके उन पर डेलिविरेट होगा जिसमें 20 कंटी भाग लेंगे तो इससे किसे कुश्चन आ सकता है कि ग्यारबा विष्ट हिंदी सम्मिलन कहां हुआ है पॉर्ट अब बात करते हैं कुछ रोचक बात हीलियम जो की हमारे जो टेविल होती है कैमिसी में उसमें हीलियम दूसरा इसका एटोमिक नमर दो है इसको टेड़ सो साल कंप्लीट हो चुके है जब से इसकी डिसकवरी हुई है हीलियम की कैस की तरह टीट होता है जो की कुबारों में बढ़ी जाती है यह सबसे बढ़े डिसकोवर्ड हुई थी अठारा अगस्त अठारा सो अडशट में किसके दौरण बाइफ्रांच एस्टोमर्स जूल्स जैंसिंस अलोंग विद नॉर्मल लॉकियर तो किस गैस को डेट सो साल हो चुके हैं डिसकवरी से हीलियम गैस को अब बात करते हैं पिछ ब्लेक पिछ ब्लेक क्या है अब बाई इनियल मल्टी नेसल लाज फोर्स इंप्लाउमेंट वार्फेर एक्ससाइज है जो कि किसके दारा होस्त की जाती है रॉयल ऑस्चेलियन एयर फोर्स आर एफ इन ऑस्चेलिया तो यह आस्चेलिया दौरा की जाती है इसमें पार्टिसिपेट करेंगे सोला देश सोला नेशन मोल देन एक सो चालेश एयर क्राफ्ट दि करेंट एडिशन बाद दी लाजेस पिछ ब्लेक एवर कंड़क्टेंट बाई औस लिया तो यह कुशन आ सकता है कि यह पहली बार है इतना लाजेस पिछ ब्ले और शिलिया में कंड़क्ट हुआ इसमें सोला देशों ने भाग लिया है अब बात करते हैं इंटरनेशन कॉन्फरेंस और डिसेंट एडवांस इन फूर्ट प्रोसेसिंग टेक्नोलोजी यानि आई सी आर ए एफपी टी इंटरनेशन कॉन्फरेंस और डिसेंट एडवांस फूर्ट प्रोसेसिंग टेक्नोलोजी जो कहां पर हुई है आई एफट थंजव और में बेसिकली इसके थीम क्या थी कॉन्फरेंस की तो डबलिक फार्वर्स इंकम थो फूर्ट प्रोसेसिंग यानि जो फूर्ट प्रोसेसिंग है उसके द्वारा जो किसान है उनकी इंकम क को डबल करना, the conference provide a strong platform for knowledge sharing, meaningful delegation among industry, academia, researcher and farmer, यानि यो conference provide हुई है, किसके लिए, a strong platform for knowledge share की गही है, meaningful delegation among industries है, academia, researcher and farmers के बीच वे, जो भी knowledge share की गही है, उसके लिए platform बनाया जाएगा, या इन्हें थीम रखी हुई है, doubling farmer income through food processing, तो इस ताइप से question आ सकता है, कि जो iCraft है, इसके theme क्या है, doubling farmer income through food processing, Thank you guys for watching this, made a way के साथ जुड़े रहिए, आप हमें comment के फॉर्म में जरूर बताइए, या आप को वीडियो कैसे लगा, आप इसमें कोई और नए आड करना चाहे, तो आप most welcome है हमें बताने के लिए, made a way के साथ जुड़े रहिए, इस वीडियो को like कीजी, subscribe कीजी, धन्यवाद,